मैं आप लोगों को बताऊंगा एक अच्छा सा कोर्स, Certified Course on Electrical Vehicle Charging Stations जो फ्यूचर में बहुत ही demanded कोर्स है, फ्यूचर में इसका बहुत ही demand होगा तो इसके बारे में इस छोटे से वीडियो को बना रहा हूँ इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे Electric Vehicle Charging Stations किस तरह charging station को establish करना है, किस तरह उसका maintenance करना है आप अगर maintenance करने के लिए या charging station में काम करने के लिए इस कोर्स का use कर सकते है या charging station अपना won create करने के लिए जो अपने मोहले में या अपने city में अपने शहर में charging station को establish करने के लिए भी इस training को जरूर करना इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Certified Quartz on Electric Vehicle Charging Station First of all, one small request नीचे दिया गया हुआ Subscribe बटन को जरूर दबाईए इसके द्वारा इस तरह के अच्छे से वीडियो साब लोगों को मिलते रहेंगे मेरा नाम है Shams, यह है मेरे Qualifications वीडियो को स्वागत करते हैं The Future Vehicles are Electric Vehicles आप सभी लोगों को मालू है इंडिया में आलरेड़ी स्कूटर्स, मोटर साइकिल्स उसके साथ ही साथ कार्स भी चल रहे हैं इलेक्ट्री कार्स, इलेक्ट्री जीब्जी चल रहे हैं बसेस भी सक्सेस्फुल्ली इस तरह के कमपनिस अपने एलेक्ट्री क वेकिल्स को नेक्स्ट यर तक रोड पर लाने की कोशिस में हैं बहुत सारा कामप्टिशन है बहुत सारे एलेक्ट्री क वेकिल्स बढ़ने वाले हैं इंडियान रोड पर तो इस तरह आप लोगों का इस course में admission लेने के लिए जरूर मन चाहेगा future demanded course है इस course में आप लोगों को training जी जाएगी National Small Industries Corporation ये NSIC जिसको हम जानते है NSIC Technical Services Center दिल दिल दिजिए Government of India Enterprise है Government of India के द्वारा निर्मित के आ गया हुआ Self Employment के लिए और educational trainings के लिए Professional Skills बढ़ाने के लिए NSIC को establish किया गया है NSIC National Small Industries Corporation Technical Services Center दिल दिल दौरा आप लोगों को इस electric vehicle को किस तरह charge करना है Electric station को किस तरह maintain करना है Electric station किस तरह operate करना है इसके बारे में training दिजाएगी बहुत ही short term course है केवल one month में आप लोगों को course complete हो जाएगा इसको आप अपने own establish कर सकते है इसको आपने own लगा सकते है छोटा सा investment के द्वारा या किसी electric station पर काम करने के लिए भी Employment के लिए भी बहुत ही अच्छा काम आएगा So certified course one month training के वल one month training है वो भी NSIC तिलींबर EV charging stations and technologies इस course में आप लोगों को सिखाया जाएगा कुछ brief subjects आप लोगों को बता रहा हो है EV charging stations and technology के बारे में EV stations infrastructure के बारे में भी सिखाया जाएगा solar powered EV charging station के बारे में भी जानकारी दी जाएगी EV charging station site visit भी practical किया जाएगा आप लोगों को practical बताया जाएगा EV charging station demo भी दिया जाएगा इस तरह के बहुत ही practical oriented course है आप लोग जरूर सीख पाएंगे electric charging vehicle के बारे में इसका course भी है केवल 4000 रुपीज 4000 रुपे में आप लोगों को electric charging vehicle के बारे में complete जानकारी मिलेगी इसकी में admission के लिए जो भी 10th class पास हो उन लोगों को admission दिया जाएगा या आप 12th class हो या ITI पास हो या any degree जो भी अब ओर 10th class या 10th class minimum 10th class का qualification है जो matriculation जिसे कहते हैं 10th class qualification के अब ओ जो भी है 10th class पास कर चुके तो इसमें admission आप लोग जरूर ले सकते हैं you can join in any batch हर माहिना एक एक batch है केवल 1 month का training है इसलिए April में एक batch complete होगा May में, June, July, August, September, October and December, January इस तरह के batches यहाँ पर set किये गए हैं आपके time के हिसाब से आप लोग किसी तरह का ब्याश में भी जाइन कर सकते हैं details और details पाने के लिए जिस address पर आप contact करिये other details जो भी आप लोगों के मन में सवाल हो उस सवालों को clear करने के लिए नेशनल स्वाल इंडर्श्रीस कार्पोरेशन NSAC Technical Services Center ओकला इंडर्श्रियल एश्टेट फेस्ट्री नियर गोविंदरपी मेट्रो स्टेशन नियो दिली इस address पर contact कर सकते हैं या इस phone numbers पर भी आप contact कर सकते हैं दो phone numbers, cell phone number भी है यहाँ पर एक landline number है और उसके साथ ही साथ website भी दिया गया है batches के detail के लिए admission detail के लिए notification details के लिए other requirements के लिए आप लोग इस phone numbers पर भी contact कर सकते हैं बेश्टा फ्लग जरूर admission लेना thank you, thank you very much इस वीडियो को अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाहिए WhatsApp के द्वारा